Hello everyone, welcome. Last class में हम लोगों ने एग्रीगेट डिमांड के कॉन्सेप्ट को फिनिश किया है। हम लोगों ने देखा कि एडी कर्व जो है उसका स्लोप कैसा होता है, उसका शेप कैसा होता है, और स्लोप देखते हुए हमें पता लगा कि एडी कर्व को का पॉजिटिव स्लोप होता है और aggregate demand curve upward rising होता है। अपवर्ड राइजिंग होने का कारण इनकम के बढ़ने के साथ-साथ जो एग्रीगेट डिमांड होता है वो भी हमारा इंक्रीज होता चला जाता है। आज हम लोग बात करेंगे हमारे इस चैप्टर के, इस यूनिट के सेकंड कॉन्सेप्ट को, जो कि है एग्रीगेट सप्लाई। तो चलिए शुरू करते हैं। हम बात करेंगे एग्रीगेट सप्लाई के मीनिंग के साथ, एग्रीगेट सप्लाई के कंपोनेंट्स और साथ ही साथ एग्रीगेट सप्लाई के कर्व को भी हम देखेंगे with the help of table and a diagram. तो चलिए शुरू करें। एग्रीगेट सप्लाई, जैसे हम लोगों ने एग्रीगेट डिमांड पढ़ा, ठीक उसी तरह से एग्रीगेट सप्लाई का कॉन्सेप्ट भी आप माइक्रो से रिलेट कर सकते हो, बट सेम नहीं कर सकते बिकॉज दोनों अलग है। एग्रीगेट सप्लाई की अगर हम बात करते हैं तो डायरेक्टली इसके मीनिंग पे चलते हैं, फिर हम वहीं से बहुत सारी बातें जो हैं वो साथ-साथ में डिस्कस करेंगे। Aggregate supply refers to, refers to what? So aggregate supply refers to the money value of goods and services that वो गुड्स एंड सर्विसेज का total monetary value, money value, जिसको that the producers, all the producers, जितने भी प्रोड्यूसर्स हैं इकोनॉमी में, उन सब के द्वारा, यहाँ पे एक वर्ड और लगा लें, all the producers are willing to supply और you can say willing to sell, बेचना चाहते हैं in a given time period that is particularly an accounting particularly an accounting year, एक वित्तीय वर्ष के दौरान अर्थव्यवस्था के जितने भी उत्पादक हैं, ऑल the producers, जो कि जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस कर रहे हैं और उसको सप्लाई करना चाहते हैं, उसको सप्लाई करने जब वो कर रहे हैं तो उन तमाम गुड्स एंड सर्विसेज के मनी वैल्यू का जो सम टोटल है उसी को हम एक शब्द में दो, मतलब एक टर्म में एग्रीगेट सप्लाई के नाम से जानेंगे। Aggregate supply refers to money value of goods and services that all the producers are willing to supply in an economy in a given year. Supply का मीनिंग भी कुछ मिलता जुलता था, अंतर है बट हल्का फुल्का, मैंने कहा मिलता जुलता था। सप्लाई में हमने पढ़ा कि एक सप्लायर, सॉरी, एक कमोडिटी है, उसकी वेरियस क्वांटिटीज अलग-अलग प्राइसेस पे प्रोड्यूसर्स के द्वारा अगर सप्लाई करी जाती है, अगर बेचने की इच्छा की जाती है, तो उसे हम कहते थे सप्लाई। यहाँ पे भी ऑलमोस्ट चीज़ें सेम है, वहाँ पे बस बात हो रही थी एक कमोडिटी की, because macro economics, micro economics का पार्ट था, एंड यहाँ पे हम बात करेंगे all the goods and services, तमाम गुड्स एंड सर्विसेज जो इकोनॉमी में सारे प्रोड्यूसर्स के द्वारा बेचने की इच्छा की जाती है एक साल के दौरान, उसका money value. Why we are taking money value? Because यहाँ पे हम सिर्फ एक वस्तु की बात नहीं कर रहे हैं कि हम उसकी क्वांटिटी और कीमत के आधार पे सप्लाई मेजर कर लें। हम बात कर रहे हैं सारे गुड्स एंड सर्विसेज जो कि प्रोड्यूसर्स सेल करना चाहते हैं। अब गुड्स एंड सर्विसेज की तो बहुत वैरायटी है, अब इतने वैरायटी में गुड्स एंड सर्विसेज को अगर हम जोड़ना चाहें तो क्या, क्या ये पॉसिबल है? नहीं है, नहीं है पॉसिबल। सारे गुड्स एंड सर्विसेज को नहीं जोड़ सकते, लेकिन अगर हमें सप्लाई निकालना ही है तो हम कर सकते हैं काम कि तमाम गुड्स एंड सर्विसेज का मनी वैल्यू ले सकते हैं। हाँ, मॉनेटरी टर्म्स में तो सबको जोड़ सकते हैं कि कितने कपड़े बने, कितने मिल्क प्रोड्यूस हुए, कितने वीट का प्रोडक्शन हुआ, कितना सर्विस हुआ है पिछले एक साल में, कितने टीचर्स ने सर्विस दिया, कितने प्रोफेसर्स ने सर्विस दिया, कितने डॉक्टर्स ने सर्विस दिया, जोड़ सकते हैं। सर्विसेज के सेंस में नहीं, बट मॉनेटरी सेंस में हम जोड़ सकते हैं कि उनको एट लास्ट पेमेंट कितना मिला, उनको, उन्होंने कितना चार्ज किया, कितने प्राइसेस में उन्होंने अपने सर्विस या गुड्स को सेल किया। तो इस सेंस में एग्रीगेट सप्लाई को हम निकालते हैं on the basis of money value of all the goods and services जो कि हर एक प्रोड्यूसर्स के द्वारा सप्लाई किया जा रहा है इकोनॉमी में एक दिए हुए साल में। क्या ये बात समझ में आ रही है?
आ रही होगी। तो अब अगर हम बात करते हैं कि ठीक है, एग्रीगेट सप्लाई का कॉन्सेप्ट तो कंप्लीट हो गया। अब मैं आपको एक टर्म बताती हूँ कि एग्रीगेट सप्लाई जो है वो नेशनल इनकम के बराबर होता है, हमेशा होगा ही होगा। एग्रीगेट सप्लाई हमेशा नेशनल इनकम के बराबर होता है। जैसे हम लोगों ने एग्रीगेट डिमांड में देखा था कि एग्रीगेट डिमांड हमेशा एग्रीगेट एक्सपेंडिचर के बराबर होता है, ठीक उसी तरह से एग्रीगेट सप्लाई नेशनल इनकम के बराबर होगा। Now the question is how, कैसे कैसे बराबर होगा भाई? तो एग्रीगेट सप्लाई में क्या बात कर रहे थे, इसका मीनिंग क्या है? टोटल मनी वैल्यू। किसका total money value? All the goods and services जो कि इकोनॉमी में सप्लाई किया जा रहा है, मतलब बेच दिया जा रहा है, तभी तो जोड़ रहे हैं। बेचने की कोशिश की जा रही है, बेचने के बारे में सोचा जा रहा है, नहीं, बेच दिया गया, ठीक है, तभी वो सप्लाई है। तो all the goods and services का मनी वैल्यू, और ये हम ले रहे हैं एक साल के दौरान, एक साल में, during a year, during an year. अब एक साल में हमने देखा कि जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज बने हैं वो सेल करे जा रहे हैं, उसका मनी वैल्यू और वही एग्रीगेट सप्लाई। इतनी देर से तो यही बात कर रहे थे। अब कह रही हूँ कि एग्रीगेट सप्लाई नेशनल इनकम के बराबर है, कैसे है भाई? तो ये तो हुआ एग्रीगेट सप्लाई। नेशनल इनकम पे ज़रा गौर करें तो यूनिट फाइव में हमने पढ़ा है ना, यूनिट फाइव में हम पढ़कर आए हैं कि नेशनल इनकम का मतलब होता है total money value of all the goods and services जो कि प्रोड्यूस किए जाते हैं इकोनॉमी में एक साल के दौरान। ये हमने पढ़ा हुआ है कि this is called national income. National income का डेफिनेशन यही है कि एक इकोनॉमी में एक साल के दौरान जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज बनाए जा रहे हैं उसका sum total money monetary value में सम टोटल नेशनल इनकम है। क्या हमें एग्रीगेट सप्लाई और नेशनल इनकम का मीनिंग सेम सेम लग रहा है? दोनों का मीनिंग सेम है। यहाँ पे भी बात कर रहे हैं money value of goods and services एक साल में, नेशनल इनकम में भी बात कर रहे हैं money value, all the goods and services produced हुए हैं एक साल में, मीनिंग सेम, तो दोनों का कॉन्सेप्ट भी सेम। अब कहोगे कि ऐसे तो डेफिनेशन लिख के बोल दिया, ऐसे कैसे? तो अब इसको ज़रा एक्सप्लेन करेंगे, अब इसको थोड़ा सा और हम एक्सप्लेन करेंगे और इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे। गुड्स एंड सर्विसेज जो एक साल में बनाए गए उसका मॉनेटरी वैल्यू जो बेचा गया, तो जो पैसा प्रोड्यूसर ने रिसीव किया उन पैसों को प्रोड्यूसर क्या करते हैं, सामान को बेचकर पैसा मिला तो फिर उसका क्या होगा? तो होता क्या है कि गुड्स एंड सर्विसेज को बनने में, बनाने में कुछ फैक्टर्स काम करते हैं। माइक्रो में पढ़कर आए हैं, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कहलाते हैं वो। तो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं चार main, land, labour, capital, entrepreneur. ये चार हैं फैक्टर्स मेन जिनकी मदद से गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस किया जाता है। अब जब प्रोड्यूसर गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करते हैं और प्रोड्यूस करके बेचते हैं तो जो पैसा मिलता है उन पैसों को प्रोड्यूसर क्या करते हैं कि इन्हीं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जो पैसा प्रोड्यूसर रिसीव करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज को बेचकर, वो पैसा प्रोड्यूसर जो है वो इन्हीं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। जैसे कि लैंड को क्या मिलता है, तो लैंड को उनके काम के बदले में मिलता है रेंट। लेबर क्या रिसीव कर रहे हैं, लेबर रिसीव कर रहे हैं वेजेस और सैलरीज। कैपिटल को क्या मिलता है, कैपिटल को मिलता है इंटरेस्ट। और एंटरप्रेन्योर क्या रखते हैं, प्रॉफिट। तो ये जो रिवॉर्ड है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का, रेंट, वेज, इंटरेस्ट, प्रॉफिट, इस रिवॉर्ड को जब ऐड कर देंगे तो ये बन जाता है एग्रीगेट सप्लाई। और नेशनल इनकम का मतलब हुआ कि इकोनॉमी में जितने भी फैक्टर्स हैं जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं to the process of production, दूसरे सेंस में कि जितने भी फैक्टर्स हैं जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं to the process of production, उनको उनके काम के बदले में जो पैसा मिल रहा है उसका सम टोटल, मतलब जितने भी लोग हैं उनका इनकम जोड़ देंगे, नेशनल इनकम मिल जाएगा। और इकोनॉमी में ये फैक्टर्स हैं टोटल और इनका इनकम जोड़ दिया तो निकल गया नेशनल इनकम। और यहाँ तक हमने, हम कहाँ से पहुँचे, तो हम देख रहे हैं टोटल मनी वैल्यू, एग्रीगेट सप्लाई में वो पैसा गुड्स एंड सर्विसेज का जो एक साल में बनाकर बेचा जा रहा है, उसको जब फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में डिस्ट्रीब्यूट करा तो सम टोटल नेशनल इनकम। तो इस सेंस में हम कह सकते हैं कि national income is equals to aggregate supply कह सकते हैं। सो, आपको यहाँ पे प्रूफ हो रहा है कि एग्रीगेट सप्लाई जो है वो नेशनल इनकम के बराबर है। किस तरह से, तो वो मैंने आपको प्रॉपरली बता दिया। मीनिंग दोनों का सेम है इसलिए दोनों बराबर हैं। और अंदर जाकर के बात करें तो और अंदर की बात है कि भैया जितने गुड्स एंड सर्विसेज का बन रहा है, बिक रहा है, मनी वैल्यू जो भी है उसका पैसा वो उनके फैक्टर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है और फैक्टर्स का रेम्यूनरेशन जोड़ने पर नेशनल इनकम मिलता है, इसीलिए नेशनल इनकम एग्रीगेट सप्लाई के बराबर होता है। बात यहाँ पे हमें समझ में आ गई है तो हम बढ़ेंगे आगे और बात करेंगे कि एग्रीगेट सप्लाई के कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं। एग्रीगेट सप्लाई के मेन कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं। जैसे एग्रीगेट डिमांड के कंपोनेंट्स थे मेन, ठीक उसी तरह से बात करें अगर कंपोनेंट्स ऑफ एग्रीगेट सप्लाई, तो इसके मेन दो कंपोनेंट होते हैं। जैसे एग्रीगेट डिमांड के चार थे, एग्रीगेट सप्लाई के दो होते हैं। कैसे दो होते हैं? तो एग्रीगेट सप्लाई बराबर नेशनल इनकम। अब इनकम का हिस्सा, इनकम जो होता है ना वो दो अलग-अलग पार्ट में बंटता है। जो मेजर पोर्शन होता है इनकम का वो consumption of goods and services पे खर्च किया जाता है, जिसको सी से डिनोट करेंगे। और जो बैलेंस बचता है, जो रेस्ट पार्ट बचता है, उसको सेव कर लिया जाता है। तो हम कह रहे हैं कि इनकम is a part या income is a component of consumption and saving. Income का हिस्सा कंज्यूम होता है, बचा हुआ सेव होता है। इनकम बराबर एग्रीगेट सप्लाई के, तो एग्रीगेट सप्लाई के दो कंपोनेंट, एक हो गया आपका कंजम्पशन एक्सपेंडिचर या कंजम्पशन और दूसरा हो गया सेविंग। तो एग्रीगेट सप्लाई के मेन कितने कंपोनेंट्स हो गए? दो कंपोनेंट्स हो गए, एक है कंजम्पशन और दूसरा है सेविंग्स। अब यहाँ पे ये इक्वेशन आपको रखना है याद, A S is equals to Y is equals to C plus S. C क्या? कंजम्पशन, एस क्या? सेविंग्स। अब हम लोग इसका कर लेते हैं डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन, देख लेते हैं कि एग्रीगेट सप्लाई का जो कर्व है इसका शेप कैसा होता है, और एग्रीगेट सप्लाई के कर्व को बनाने के लिए हम यहाँ पे सबसे पहले बनाएंगे एक टेबल।
सबसे पहले बना लेते हैं हम एक शेड्यूल जिसमें हम एग्रीगेट सप्लाई को डिनोट करेंगे और इसमें हम सबसे पहले बनाएंगे इनकम। इनकम के साथ यहाँ पे हमें चाहिए कंजम्पशन, फिर हम लेंगे सेविंग्स और फिर हम लेंगे एग्रीगेट सप्लाई जो कि होगा कंजम्पशन प्लस सेविंग। इनकम को डिनोट करेंगे वाई से, कंजम्पशन को सी से, सेविंग को एस से। इनकम हम इनिशियली लेते हैं ज़ीरो, फिर hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred and six hundred. Income हमने ले लिया है और धीरे धीरे इनकम जो है वो इंक्रीज हो रहा है। कंजम्पशन इनिशियली कुछ ना कुछ होता है, यहाँ पे हम एग्जाम्पल के तौर पे ले रहे हैं फोर्टी, फिर इनकम है, कंजम्पशन है आपका इनकम से ज़्यादा वन ट्वेंटी, फिर ये इनकम के बराबर, फिर इनकम से कम बट इंक्रीजिंग रेट से। फिर हम लेंगे यहाँ पे सेविंग्स। सेविंग क्या कैसे लेंगे, तो जब कंजम्पशन है forty, zero level of income पे, तो यहाँ पे सेविंग है माइनस फोर्टी। कैसे, तो जो सेविंग्स है वही कंज्यूम किया जा रहा है, which means वहाँ पे सेविंग खर्च हो रहा है, तो जो सेविंग होगा वो हमारा माइनस के साइन के साथ होगा, that is minus forty. Next में हम सेविंग ले रहे हैं यहाँ income one hundred, hundred and consumption one twenty, saving कितना माइनस ट्वेंटी। यहाँ पे इनकम 200, कंजम्पशन 200, सेविंग कितना हो रहा है? ज़ीरो, पैसा बचा ही नहीं। फिर इनकम है 300, कंजम्पशन इज 280, सेविंग्स कितना हो रहा है? प्लस ट्वेंटी। फिर इनकम है आपका 400, कंजम्पशन इज 360, इनकम कितना है? प्लस फोर्टी, प्लस का साइन नहीं भी देंगे तो चलेगा। Then income जैसे जैसे इंक्रीज हो रहा है, 500 है, कंजम्पशन बढ़ा 440, आपका सेविंग बढ़ गया 60। यहाँ पे इनकम फाइव सिक्स हंड्रेड, कंजम्पशन है 520, सेविंग्स है 80। हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे इनकम बढ़ रहा है, हमारा जो सेविंग है वो भी इंक्रीज होता चला जा रहा है। इनिशियली सेविंग्स नेगेटिव है, फिर ज़ीरो है और फिर सेविंग जो है वो पॉजिटिव होकर के इंक्रीज होता चला जा रहा है। अब हम एग्रीगेट सप्लाई लेंगे। एग्रीगेट सप्लाई में हम कंजम्पशन और सेविंग को ऐड करेंगे। तो कंजम्पशन और सेविंग को ऐड करो, 40 प्लस माइनस 40, 0, 120 माइनस प्लस माइनस 20, जोड़ रहे हैं ना इसलिए, तो प्लस माइनस माइनस, तो 120 माइनस 20, 100, 200 प्लस 0, 200, 280 प्लस 20, 300, 360 प्लस 40, 400, 440 प्लस 60, 500, 520 प्लस 80, 600। अब आप यहाँ पे देखो, इनकम एग्रीगेट सप्लाई जो है वो आपको इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है जैसे जैसे इनकम बढ़ रहा है, और क्या आपको इनकम के जस्ट इक्वल दिखाई दे रहा है aggregate supply? Aggregate supply just बराबर है इनकम के। तो अब तक जो हम लोग कह रहे थे कि एग्रीगेट सप्लाई इनकम के बराबर होता है, ये मैंने आपको थ्योरेटिकली बताया था। ये हमारा टैबुलर फॉर्म में प्रूफ होता है कि जैसे जैसे जो जो इनकम है या इनकम जैसे जैसे बढ़ेगा, हमारा जो एग्रीगेट सप्लाई है वो भी क्या होगा, बढ़ता जाएगा, और दोनों के दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो ये तो हो गया एग्रीगेट सप्लाई का नेचर जो हमने टैबुलर फॉर्म में देखा। अब हम लोग एक काम करते हैं कि एग्रीगेट सप्लाई के कर्व को भी देख लेते हैं कि इसका शेप कैसा बनता है। एग्रीगेट सप्लाई के कर्व को बनाने के लिए सबसे पहले तो एक्स और वाई एक्सिस ड्रॉ करेंगे हम लोग। एक्स एक्सिस पे हम ले लेंगे इनकम, वाई एक्सिस पे हम ले लेंगे एग्रीगेट सप्लाई। अब यहाँ पे जब हम इनकम का कर्व बनाएंगे या कहो एग्रीगेट सप्लाई का लाइन बनाएंगे, तो ये लाइन हमें ओरिजिन से स्टार्ट होता हुआ मिलेगा, क्योंकि इनकम जो है वो इंक्रीज हो रहा है। Hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred and six hundred. यहाँ पे भी ले लो hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred and six hundred. अब जब ये इनकम सौ, एग्रीगेट सप्लाई भी सौ, यहाँ पे इनकम टू हंड्रेड, एग्रीगेट सप्लाई भी टू हंड्रेड यहाँ पे। ठीक इसी तरह से इनकम बढ़ के थ्री हंड्रेड, एग्रीगेट सप्लाई भी बढ़ के थ्री हंड्रेड, फोर हंड्रेड income है, एग्रीगेट सप्लाई भी फोर हंड्रेड है। इनकम के फाइव हंड्रेड होने पे एग्रीगेट सप्लाई भी फाइव हंड्रेड होगा और सिक्स हंड्रेड होने पे एग्रीगेट सप्लाई भी सिक्स हंड्रेड होगा। यहाँ पे जब आप एग्रीगेट सप्लाई का कर्व बनाओगे तो ये कर्व आपको अपवर्ड राइजिंग मिलेगा और ये अपवर्ड राइजिंग होने के साथ साथ आपको स्ट्रेट लाइन नज़र आ रहा है। इसका कारण है स्ट्रेट लाइन अपवर्ड राइजिंग होने का मतलब हुआ कि इस ए एस कर्व का जो स्लोप है वो पॉजिटिव है। इसको नाम दे देंगे हम A S is equals to income is equals to C plus S. ये हमारा पॉजिटिव स्लोप का कर्व है। पॉजिटिव स्लोप का मतलब हुआ कि ये अपवर्ड राइजिंग कर्व है और ये इंडिकेट कर रहा है direct relation between income and aggregate supply, because in somehow दोनों के दोनों जो हैं वो सेम हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात कि एग्रीगेट सप्लाई का जो कर्व है वो हमेशा ओरिजिन के साथ 45 डिग्री का एंगल क्रिएट करेगा। क्यों ऐसा? क्योंकि वो इंडिकेट करेगा कि जितना चेंज इनकम में होगा ठीक उतना ही चेंज एग्रीगेट सप्लाई में होगा। दोनों एक्सिस का जो चेंज है वो हमेशा इक्वल होगा, 45 डिग्री का ये मतलब है। और इस तरह से एग्रीगेट सप्लाई का जो कर्व है वो एक 45 डिग्री लाइन है, which is upward rising positive sloped showing direct relationship between Income and aggregate supply, because यहाँ पे इनकम बढ़ेगा, एग्रीगेट सप्लाई भी बढ़ेगा, इनकम घटेगा, एग्रीगेट सप्लाई भी घटेगा। तो इस तरह से इनकम और एग्रीगेट सप्लाई दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं, ये ग्राफिकली भी हम देख पा रहे हैं। और इसी के साथ एग्रीगेट सप्लाई का जो कर्व और इसका जो कॉन्सेप्ट है कंप्लीट, वो यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया है। एक कंप्लीट जो डिस्कशन हमको करना था एग्रीगेट सप्लाई पे, उसके मीनिंग पे, साथ ही साथ उसके कंपोनेंट्स और उसके कर्व के शेप के बारे में, वो हमारा यहाँ पे फिनिश होता है। एएस का मीनिंग आपको याद रखना है, उसके दो कंपोनेंट्स हैं, कंजम्पशन एंड सेविंग। और साथ ही साथ आप याद रखोगे कि एग्रीगेट सप्लाई का जो कर्व है वो अपवर्ड राइजिंग होता है, स्टार्ट होता है from the point of origin और 45 डिग्री का एंगल बनाते हुए अपवर्ड राइजिंग ये जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक को शुरू करेंगे जो कि होगा कंजम्पशन फंक्शन, और उससे रिलेटेड जितने भी बेसिक टर्म्स हम लोगों को पढ़ने हैं वो हम लोग कवर करेंगे हमारे अगले क्लास में। Thank you.